सो दोस्तों जय हिंद, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। सबसे पहले तो आप सभी को 26 जनवरी गणतंत्र दिवस की ढेर सारी शुभकामनाएं। दोस्तों UPTET एग्जाम को लेकर के एक बहुत बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है कि 23 जनवरी का जो पेपर है वो आप लोगों का रद्द हो सकता है, क्योंकि याचिका जो है आप लोगों को दोस्तों दर्ज हो चुकी है। अब देखना यहाँ पर होगा कि यहाँ पर न्यूज़ निकल के आई है दोस्तों कि यहाँ पर टीईटी की जो कुंजी है जो है वो 27 को होगी जारी। एक तरफ और दोस्तों 1 फरवरी तक उत्तरमाला पर ऑनलाइन जो है आपत्तियां ली जाएंगी। और वहीं दोस्तों यहाँ देख सकते हैं टीईटी जो साल्वर है बैठाने के मामले में न्याय विभाग के दो स्टेनो फंसे। अब तक दोस्तों लगभग आपके 90, कितने दोस्तों 90 लोगों को पकड़ा गया है। तो अब देखना होगा कि यहाँ पर जो मामला सामने आ रहा है कि टीईटी की उत्तर कुंजी भी आप लोगों की जारी हो चुकी है और उत्तरमाला पर आपत्तियां भी जारी हो चुकी हैं। और वहां पर बहुत से लोगों ने कोर्ट में, लखनऊ कोर्ट में जाकर के याचिका दर्ज की है। तो यहाँ पर देखना होगा कि आगे क्या होता है कि पेपर को रद्द किया जाएगा या नहीं, नहीं किया जाएगा। लेकिन यहाँ पर मामला यह है कि 40% से ज़्यादा जो प्रश्न है किसी भी प्रीवियस ईयर के नहीं होने चाहिए। लेकिन इसमें 2017 के 90 से 95 क्वेश्चन हूबहू सेम और सेम दोस्तों, डिजिट भी नहीं चेंज हुआ था, वही प्रश्न आपके आ गए थे। तो अब देखना होगा कि कोर्ट क्या फैसला लेता है, इस पेपर को रद्द किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है। तो आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर रखिएगा कि क्या पेपर को जो है रद्द होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। दोस्तों यही आप लोगों के लिए जानकारी थी। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।